One Piece episode 1112 आ चुका है, जो कि बहुत अमेजिंग है, क्योंकि इसमें हमें पता चलेगा कि पायरेट किंग लेवल क्या होती है, जो शुरू होता है एग हेड पे, जहां यॉर्क सेराफिम्स को बुलाती है और बताती है कि वर्ल्ड गवर्नमेंट बाकी वेगापंक्स के साथ उसे भी मारना चाहती है, बट इससे बचने के लिए उसके पास एक प्लान है। वो कहती है कि उसने फ्रंटियर डोम क्लोज कर दिया है और उसका ये प्लान है कि सेराफिम्स उसे छोड़कर बाकी सबको मार दे, जैसे कि सारे वेगापंक्स और साइपर पोल एजेंट्स। और वो सस्ती बुआ से कहती है मुझे सबके सामने पत्थर का बना देना, पर बाद में फिर से नॉर्मल भी कर देना, जिससे किसी को मुझ पे शक ना हो। फिर सेराफिम्स के अटैक के बाद एगहेड में बहुत ही केओस हो जाता है, जिसकी वजह से सब लोग एगहेड से भागने लगते हैं। तब हम एगहेड के पास ब्लैक बेर्ड पायरेट्स की एक राफ्ट देखते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है एल्बाफ पे, जहां पर हम किड पायरेट्स को देख सकते हैं जो शैंक्स से लड़ने की तैयारी कर रहे हैं और उनमें से एक कहता भी है हमने तो अभी एक योनको को हराया है और अब दूसरे से फाइट करने जा रहे हैं। सीरियसली ये लोग उस फाइट में थे भी? एनीवेज अब ये लोग आगे बढ़े ना, उससे पहले वहां पर शैंक्स के कुछ एलिज आ जाते हैं और वो किड से कहते हैं तुम्हारे लिए तो हम ही काफी है और हम तुम्हें शैंक्स तक पहुंचने भी नहीं देंगे। जो देख के किड गुस्सा हो जाता है और किलर से पूछता है कि हम सच में न्यू वर्ल्ड में है, अब हमें क्या इन बच्चों से भी लड़ना होगा? तो किलर कहता है उन्हें अंडर एस्टिमेट मत करना, उनमें कुछ स्ट्रॉन्ग पायरेट्स भी है। तो किड कहता है हाँ मैं उन्हें अंडर एस्टिमेट नहीं करूंगा। फिर जब शैंक्स को पता लगता है कि उसके एलिस किड को रोकने गए हैं तो शैंक्स कहता है कि उन्हें फौरन लौटने के लिए कहो। बट तभी शैंक्स के कुछ और एलिस आते हैं और वो शैंक्स से कहते हैं कि तुम्हें जाने की कोई जरूरत नहीं है, इसे तो हम ही देख लेंगे। बट शैंक्स सबको मना कर देता है और सभी शिप्स को भी लौटने के लिए कहता है। फिर लकीरू शैंक्स से कहता है तुम्हें जाने की कोई जरूरत नहीं है, इसे तो मैं ही देख लूंगा। बट शैंक्स कहता है उसे अंडर एस्टिमेट मत करो, उसकी बाउंटी थ्री बिलियन है। और यासोप से पूछता है कि ब्लैक बेड की क्या खबर है, मुझे लगा वो वानो में आएगा। तो यासोप कहता है कि मुझे तो बस इतना पता है कि वो पायरेट आइलैंड से निकल चुका है। फिर होंगो शैंक्स को किड की इन्फॉर्मेशन और उसका वांटेड पोस्टर देता है, जिससे शैंक्स को पता चलता है कि किड साउथ ब्लू से है। फिर हम किड पायरेट्स को देख सकते हैं, जहाँ किलर बताते हैं कि वहाँ टोटल नाइन शिप्स है और उनमें से कुछ पर तो बाउंटीज भी है। फिर किड कहता है कि इन्हें तो मैं बस दस सेकंड में ही हरा दूंगा और ऐसा कहकर अपना डैम पंक अटैक रेडी करता है, जिसे देखकर शैंक्स के एलिस डरने लगते हैं। बट किड के अटैक करने से पहले शैंक्स फ्यूचर साइट यूज करता है और उसे दिखता है कि किड उसके सारे एलिस पे अटैक करता है, जिससे एक एक करके सारी शिप्स डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसमें बहुत से लोग मारे जाते हैं। तो शैंक्स फौरन किड को रोकने के लिए भागता है और सारे एलिस को दूर होने के लिए कहता है और साथ में वो डोरी और ब्रोगी को भी रेडी होने के लिए कहता है। फिर जैसे ही शैंक्स उड़ के जाने लगता है तो बेन कहता है लगता है शैंक्स ने कोई डरावना फ्यूचर देख लिया। और फिर जैसे ही किड अटैक करने वाला होता है तो उसके सामने एक पेगासस जैसा ओरा आता है, जिसे देखकर वो शॉक होता ही है कि तभी उसके सामने शैंक्स आ जाता है और डिवाइन डिपार्चर को यूज करके किड के डैम पंक को तो काटता ही है।
बट shanks के अटैक से किलर का ब्लेड टूटता है, किड नॉक होता है और कुछ किड पायरेट्स भी, और पूरे शिप में ब्लास्ट होने लगते हैं। फिर shanks किड की तरफ बढ़ने लगता है, तभी किड को एक फ्लैशबैक दिखता है जिसमें वो किलर को कहता है काइडो, बिग मॉम और shanks सब बूढ़े हो चुके हैं, बस एक और पोनीग्लिफ, उसके बाद मुझे पायरेट किंग बनने से कोई नहीं रोक सकता। बट प्रेजेंट में किड और किलर दोनों ही बेहोश हो चुके हैं। बट जब shanks उनकी तरफ बढ़ने लगता है ना, तो बचे हुए किड पायरेट्स कहते हैं कि हम सरेंडर करते हैं, प्लीज किड को मत मारना, चाहे तो बदले में हमारे सारे पोनीग्लिफ्स ले लो। पर तभी वहां पर रेड हेयर पायरेट्स की शिप आती है तो shanks कूदकर उस पे चला जाता है। फिर उन्हें आइलैंड के शोर पर डोरी और ब्रोगी दिखाई देते हैं जो कहते हैं अगर तुम किसी के घर पर अटैक करते हो ना तो तुम्हें उनके काउंटर अटैक के लिए भी रेडी रहना चाहिए। और फिर दोनों जायंट्स अपना आइकॉनिक अटैक करते हैं जिससे किड पायरेट्स की शिप के दो टुकड़े हो जाते हैं और किड नीचे पानी में गिर जाता है। और फाइनली shanks और जायंट्स किड पायरेट्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं।